Hi, welcome to live activity. इस एक्टिविटी से हम सीखेंगे कि भाई mixtures कितने तरीके के होते हैं, यानी हम कितने तरीके की मिलावट कर सकते हैं। इसके लिए मैंने चार ग्लासेस लिया है और इन चारों ग्लासेस में हमने 50 ml water already fill कर रखा है। ये देखो 50 ml water already fill कर रखा है और इसमें हम मिक्स करेंगे चार अलग-अलग चीजें। We have ink, सबसे पहले हमारे पास इंक है, इसे हम इस वाटर में डाल के मिक्स करेंगे। ये मेरे पास ऑयल है, ठीक है, ये ऑयल है और इस ऑयल को भी हम डालकर मिक्स करेंगे एक ग्लास में। मेरे पास सैंड है यानी बालू, इसको भी हम एक ग्लास में मिक्स करेंगे। और हमारे पास शुगर है यानी चीनी, इसको भी हम एक चौथे ग्लास में मिक्स करेंगे। इन चारों चीजों को अलग-अलग मिक्स करके हम देखेंगे कि भाई कितने तरीके के mixtures बनते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं ऐड करूंगा इसमें ऑयल, ठीक है, मैं पहले वाले में मैं ऑयल डाल रहा हूं, ये देखो ऑयल मैंने करी, ठीक है, ठीक है, ओके। सेकंड वाले में मैं इंक पुट करूंगा, इंक 1 2 3 4 5 6 7। अब इसको पूरी तरीके से मिक्स करने वाला हूं मैं तुम्हारे सामने, ताकि ये आराम से घुल जाए। मिक्स हो गया, ठीक है। Now in third one we will put sandstone, बालू। ये देखो मैंने इसको डाला, इसको भी मैंने मिक्स कर दिया, डाला मैंने और मस्त से मिक्स कर दिया मैंने। ओके चलो, और जो आखिरी वाला यानी फोर्थ वाला है, इसमें हमें शुगर पुट करना है। ये मैंने शुगर पुट करके इसको स्टीयर कर दिया, मिक्स कर दिया। ओके, सो अभी हमारे पास चार अलग-अलग तरीके के mixtures हैं। मैं कैमरामैन से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि प्लीज इन mixtures को फोकस करें। अब एक एक करके इन mixtures को ऑब्जर्व करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मेरे पास है इंक सोल्यूशन। आप इस सोल्यूशन में देख पा रहे हो इंक परफेक्टली डिसॉल्व हो गया है, ठीक है। आप पहले ऑब्जर्व करते जाओ, इसमें परफेक्टली डिसॉल्व हो गया है। नाउ वी हैव सेकेंड, इसमें हमने वाटर प्लस ऑयल मिलाया है, लेकिन इसमें आप देख पा रहे हो ऑयल जो है वो ऊपर इकट्ठा हो गया है और वाटर नीचे इकट्ठा हुआ है। परफेक्टली बाउंड्री दिख रही है, आप देख रहे हो boundary is visible in this solution. इसमें हमने ऑयल और वाटर मिक्स किया है और इसमें बाउंड्री शो कर रहा है, ऊपर ऑयल है नीचे वाटर है। थर्ड देखते हैं, this is sugar solution. Sugar solution में हमें बाउंड्री नहीं दिख रही है, हमें कुछ नहीं दिख रहा, ये हमें एक यूनिफॉर्म सोल्यूशन दिख रहा है। बाउंड्री दिख रही है कोई नहीं दिख रही है भाई। अच्छा, we have fourth one, this is sand solution. हमने इसमें वाटर में सैंड मिलाया हुआ है। आप क्लियरली देख पा रहे हो कि जो सैंड है ये इस ग्लास के नीचे वाले हिस्से में जाकर बैठ गया है और वाटर कहाँ है, ये ऊपर है। तो यहां पर आपने दो अलग-अलग कैटेगरीज के mixtures देखे।
एक तो ये वाले जिनकी बाउंड्री दिख रही है, एक ये वाले जिनकी बाउंड्री बिल्कुल नहीं दिख रही है, ये है यूनिफॉर्म कंपोजिशन वाले, मतलब ये पूरी तरीके से घुल गए हैं। और दूसरे क्या है, नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन वाले, इनकी बाउंड्री दिख रही है, ये वाटर से पूरी तरीके से मिक्स नहीं हुए हैं। ठीक है, तो ये भाई हमारा हो गया first type of mixture which is called heterogeneous mixture. Heterogeneous mixtures में क्या होता है, boundaries between two particles are visible. ठीक है, now second one is what, ये है हमारा होमोजीनियस मिक्सचर। इसमें boundary is not visible, boundary is visible between particles, boundary is not visible into particles. ये homogeneous, that is heterogeneous. So I hope you got it by this activity. Let's move forward.